हेलो फ्रेंड्स, लोहे के बर्तन में जब हम ये पानी ट्रांसफ़र करके बॉईल करेंगे तो ये हमारी नेचुरल हेयर डाई को बहुत काला बनाने में बहुत ही हेल्प करेगा। अब ये पानी जब अच्छे से बॉयल हो जाएगा तो हम इसमें सब चीज़ें मिक्स करेंगे, जो भी इंग्रेडिएंट्स हमने इसमें ऐड करने हैं। ये सभी इंग्रेडिएंट्स स्टेप बाय स्टेप मैं इसमें ऐड करूंगी, तो इसे पूरा जानने के लिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, इसे पूरा देखें। और यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स को शेयर भी कर दें ताकि उन्हें भी ये सब टिप्स वगैरह और हेयर केयर और ब्यूटी केयर के बारे में सभी जानकारियाँ आसानी से मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बर्तन में एक से डेढ़ ग्लास पानी ले लिया है, उसमें दो चम्मच चाय की पत्ती ऐड कर दी है। चाय पत्ती हमारे बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, ये बालों को कलर करने और शाइन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। उसके बाद एक एलोवेरा लीफ का पाँच छः इंच का टुकड़ा ले लिया और उसको काट कर अच्छे से इस पानी में डाल दिया। ये एलोवेरा लीफ हमारे बालों से डेंड्रफ को दूर करता है, साथ ही उसकी ग्रोथ को बढ़ाने में हेल्प करता है। उसके बाद पंद्रह बीस पत्ते मैंने करी लीव्स के ले लिए, उसको भी इस पानी में डाल दिया। करी लीव्स से बाल स्ट्रांग होते हैं, काले होते हैं और घने होते हैं। इन सबको अच्छी तरह से बॉईल कर देंगे। धीमी आंच पर बॉईल करना है। जब ये पानी थोड़ा सूख जाए और अच्छे से इसका कलर आ जाए और साथ ही इसके जो भी इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड किए हैं उसके गुण भी इस पानी में आ जाएंगे, तब हम एक लोहे का बर्तन लेंगे और उसमें इस पानी को छान कर डाल देंगे। लोहे के बर्तन से ये पानी और भी काला हो जाएगा, साथ ही इसमें लोहे के गुण भी आ जाएंगे। तो अब इस पानी को हम बॉयल होने फिर से रख देंगे। तो ये पानी को अच्छी तरह से बॉयल होना है और बॉयल होने के बाद ये देखिए थोड़ा रिड्यूस हो गया पानी और कलर कितना डार्क ब्लैक हो गया है। तो अब जो चाय पत्ती का लालपन था वो इससे हटके काला हो गया है। ये पानी बिल्कुल काला हो जाएगा। ये हमारे डाई को काला बनाने में हेल्प करेगा। वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। इसमें अभी बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं। ये पानी जब थोड़ा ठंडा हो जाएगा, हल्का गुनगुना रह जाएगा, तब हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। सबसे पहले मैंने इसमें तीन चम्मच आंवला पाउडर ऐड किया है। आंवला हमारे बालों को काला करने में बहुत ही हेल्प करता है। आंवले से हमारे बाल काले होने के साथ ही घने मुलायम भी होते हैं। अब इसके बाद मैंने एक चम्मच भर के भृंगराज पाउडर ऐड किया है। भृंगराज भी हमारे बालों को काला करने में हेल्प करता है। भृंगराज को केशराज भी कहते हैं, यानी ये बालों की सभी समस्याओं को दूर करने में बहुत ही हेल्प करता है। साथ साथ इसको हिलाते भी रहेंगे। इसके बाद मैंने दो चम्मच शिकाकाई पाउडर ऐड किया है। शिकाकाई पाउडर बहुत ही बेनिफिशियल है हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में, बालों की शाइन को बढ़ाने के लिए और साथ ही बालों को मजबूत बनाने के लिए। इसको भी थोड़ा मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़ें। अब ये धीरे धीरे पाउडर सभी नीचे बैठते जाएंगे और मिक्स होते जाएंगे। इसके बाद मैंने इसमें दो चम्मच मेथी पाउडर लिया है। मेथी यानी फेनुग्रीक सीड्स को आप पीस लीजिए घर पे ही, उसके बाद छान लीजिए या फिर आप मार्केट से भी इसे पिसा हुआ पाउडर ला सकते हैं। ये हमारे बालों की शाइन को बढ़ाने में, घना बनाने में और बालों की ग्रोथ बना बढ़ाने में बहुत ही हेल्प करता है। अब ये पानी अच्छे से गाढ़ा होता जा रहा है और इसके जो भी इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड किए हैं वो बहुत ही इफ़ेक्टिव इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में, शाइन को बढ़ाने में, मजबूत बनाने में बहुत ही हेल्प करेंगे और साथ ही इस डाई को बहुत ही पावरफुल बनाने में हेल्प करेंगे। अब इस पानी में जो भी हमने इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं काला रंग आ चुका है और इसको हम एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये और भी काला हो जाए।
उन पर भी
अब ये देखिए काला काला हो गया है और देखिए इसके आसपास पूरा ब्लैक कलर आ गया है। यही इस हेयर डाई को काला बनाने में हेल्प करेगा। उसके बाद अपने बालों के अकॉर्डिंग मैंने इसमें पाँच से छः चम्मच मेहंदी यानी हिना का ऐड कर दिया है। ये हिना बिल्कुल प्योर होनी चाहिए, इसमें कोई केमिकल या कलर मिक्स नहीं होने चाहिए। जो हिना का ओरिजिनल कलर है वही हमें चाहिए। और उसके बाद इसमें मैंने एप्पल साइडर विनेगर ऐड किया है। ये भी हमारी डाई को बहुत ही काला बनाने में हेल्प करेगा। दो चम्मच एप्पल साइडर विनेगर इसमें मैंने ऐड किया है। अब इसके बाद इसको और भी पावरफुल बनाने के लिए मैंने इसमें तीन चार चम्मच दही यानी कर्ड का भी ऐड कर दिया है। कर्ड हमारे बालों की शाइन को बढ़ाने में, मजबूत बनाने में और साथ ही जो हिना मेहंदी से हमारे बालों में कुछ ड्राइनेस आ जाती है उसको भी रोकने में बहुत ही हेल्प करता है। साथ ही गर्मी में आपको दही को अपनी मेहंदी के साथ ज़रूर लगाना चाहिए ताकि ये बालों को और स्कैल्प को ठंडक दे और सन टैन से भी बालों को बचाए। बालों को मजबूत बनाने की बहुत ही पावर होती है।
इसमें
ये बालों को मजबूत, घना और लंबा बनाने में हेल्प करता है। कर्ड हेयर मास्क आप गर्मी में ज़रूर लगाएं और इसको अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर लेंगे जितनी ज़रूरत है।
और यदि आपके पास चाय पत्ती का पानी रखा हो तो आप इसे भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें प्लेन वाटर डाला है। और ये हिना हेयर डाई बहुत ही पावरफुल हेयर डाई बनकर रेडी होगी और ये आपके बालों को बिल्कुल अच्छे से काला करने में बहुत ही हेल्प करेगी, क्योंकि हिना मेहंदी जो होती है या जो मेहंदी का कलर है वो ऑरेंज होता है। तो लेकिन इस तरीके से अगर आप हेयर डाई बनाएंगे या फिर हिना का पैक बनाएंगे तो ये आपके बालों को काला करेगी, ना कि ऑरेंज। ऑरेंज कलर इससे नहीं आएगा, इससे बाल काले होंगे, जो कि बहुत से लोगों को ऑरेंज कलर हिना का नहीं पसंद, इसी वजह से लोग केमिकल वाला हेयर डाई लगाने लगते हैं। तो अब अगर आप इस तरीके से हिना मेहंदी बनाएंगे तो आपको केमिकल वाला कलर लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसी हिना के ओरिजिनल और नेचुरल कलर से आप अपने बालों को काला कर सकते हैं। तो अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसको आप चाहें तो ओवरनाइट छोड़ दें और इसे यदि आपके पास टाइम कम है तो आप दो घंटे बाद भी लगा सकते हैं।
मेहंदी लगाने के लिए कुछ ज़रूरी बातें हैं कि जिसे आपको फॉलो करना ज़रूरी है। जब भी आप अपने बालों में हिना मेहंदी लगाएं तो आप अपने बालों को एक दिन पहले ही धो लें या उस दिन भी धो सकते हैं। बालों में तेल नहीं लगा हुआ होना चाहिए। बालों के पार्टीशन छोटे छोटे पार्ट पार्ट कर करके पूरे रूट से लेके एंड्स तक अच्छे से मेहंदी लगाएं और इसी तरीके से बन या जूड़े को लगाते जाएं और एक एक बाल में मेहंदी लगनी चाहिए, जिससे कि पूरे बाल अच्छे से आपके कलर हो जाएं और कहीं कोई बाल छूटे नहीं। और अच्छे से पूरे में कलर आएगा तो आपके बाल बहुत ही खूबसूरत लगेंगे और साथ ही जड़ों में लगने से बालों की जड़ें मजबूत होंगी और बालों को लंबा बनाने में भी ये हिना मेहंदी हेल्प करेगी। इस हिना हेयर पैक का उपयोग आप महीने में दो बार भी कर सकते हैं और अगर आपके बाल ज़्यादा सफ़ेद हों तो आप वीक में एक बार एक महीने तक लगाएं, उसके बाद पंद्रह पंद्रह दिन में लगाएं और इसके बाद जैसी ज़रूरत लगे उस हिसाब से लगाएं। मंथ में एक बार हिना मेहंदी ज़रूर लगाएं और ये पैक लगाने से बाल घने, मजबूत, लंबे और काले हो जाएंगे। और जिस दिन आपने हिना मेहंदी लगाई है उसे दो घंटे लगाए रखें, कम से कम दो घंटे लगाना है। और उस दिन आप प्लेन वाटर से वॉश करें, शैम्पू नहीं लगाना है। नेक्स्ट डे ओवरनाइट ऑयलिंग करके तब शैम्पू करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।